Muizzu के इंडिया आउट campaign का खामियाजा अब मालदीव की जनता को भुगतना पड़ रहा है। अपने ही देश में अब Muizzu घिरते नजर आ रहे हैं, क्योंकि मालदीव के विपक्षी दल ने संसद में देश में शिक्षकों की कमी का मुद्दा उठा दिया है। Muizzu सरकार से अब इसका जवाब देते नहीं बन रहा। बीते दिन संसद में भारतीय शिक्षकों का मुद्दा उठने पर Muizzu सरकार के शिक्षा मंत्री गोल गोल बात घुमाते नजर आए। दरअसल चीन को खुश रखने के लिए Muizzu मालदीव में इंडिया आउट campaign चला रहे हैं। Muizzu के नफरत भरे अभियान का असर अब मालदीव के छात्रों के सिर माथे चढ़कर बोल रहा है। भारी संख्या में भारतीय शिक्षक मालदीव में बच्चों को पढ़ाने जाते हैं, लेकिन Muizzu के अभियान की वजह से भारतीय शिक्षकों ने मालदीव को छोड़ दिया है, जिससे अब मालदीव शिक्षा व्यवस्था का संकट गहरा गया है। स्थिति इतनी गड़बड़ हो गई है कि भारतीय शिक्षकों का मुद्दा मालदीव की संसद में उठ गया। इस पर Muizzu सरकार को सफाई देनी पड़ रही है। शिक्षकों की कमी से कैसे निपट रही है सरकार, अब इस बात को हम आपको पूरे विस्तार से बताते हैं। मिली जानकारी के अनुसार मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी यानी MDM के सांसद मोहम्मद शाहिद ने संसद में सरकार से सवाल किया। सांसद ने कहा कि इंडिया आउट अभियान के चलते कई शिक्षक देश छोड़कर जा चुके हैं। इसकी वजह से देश में शिक्षकों की कमी हो गई है और बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है। इस गंभीर समस्या से निपटने के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए हैं? संसद में घिरने के बाद मंगलवार को Muizzu सरकार के शिक्षा मंत्री ने जवाब दिया। इस दौरान मंत्री ने माना कि देश में शिक्षकों की कमी हो गई है, लेकिन उन्होंने इस बात से इनकार किया कि देश में कोई संकट आ गया है। इसी बीच मालदीव के शिक्षा मंत्री ने क्या कुछ कहा है, आइए आपको बताते हैं। मालदीव के शिक्षा मंत्री डॉक्टर इस्माइल शफीफू ने कहा है कि कई बार भारतीय शिक्षक मालदीव से चले जाते हैं, इससे कुछ सप्ताह के लिए बच्चों की पढ़ाई में परेशानी आती है। उन्होंने कहा कि यह कोई नया मुद्दा नहीं है, द्वीप राष्ट्र में ऐसा पहले भी होता रहा है। इस्माइल सफीफू ने कहा कि अगर आप पिछले 30 साल के आंकड़े देखेंगे तो पता चलेगा कि कई बार इस छोटे से द्वीप भारत से शिक्षक आते हैं और एक महीने बाद चले जाते हैं। देश में किसी भी तरह की शिक्षक संकट नहीं है। तो यही सरकार विपक्षी के द्वारा हमला किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि शिक्षक की कमी हो गई है और बच्चों की पढ़ाई पर ग्रहण लगने लगा है। लेकिन दूसरी तरफ जो अभी Muizzu की सरकार है, उनके शिक्षा मंत्री का कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये पहले भी ऐसा होता रहा है। एक महीने के लिए शिक्षक आते, जैसे कि मैंने बताया आपको कि एक महीने के लिए यहाँ पे शिक्षक आते हैं और फिर चले जाते हैं। तो अब यह जानना जरूरी है कि आखिर मालदीव में शिक्षकों की कमी है और भारतीय शिक्षक ही हैं जो वहां पे बच्चों को शिक्षित करते हैं। इस तरह की तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए Punjabkesari.com को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।